आज हम छिते जिन्दी बुख से कक्षा नोभी में पाड 17 में पढ़ेंगे बच्चे काम पर जा रहे हैं पहले देखेंगी हम कि ये पाड किस में लिखा को इसके लेखा कौन से हैं दो इनके लेखा थे रादे जोशी लेखा कौन है? राजेश जोशी इनका जैनम दाट सिंग परमें जिके में भुआ था उनने तो शैलिस नहीं उननिस सो चैलिस में इनका जैनम हुआ था नर्सिंगर में है न इनकी रचना है एक दिन बोलेंगे पेर रचना ही क्या है एक दिन बोलेंगे पेर अब हम देखेंगे क्या है पार्टी बोलेंगे पेर क्या सारे मैदान सारे बगीचे और घरों खेयां खतम हो गए है एक आए इसका भावार्थ है की बच्चे काम पर जा रहे हैं यहां कभी ने अपने मंदर बताया है उत्रे सवालों को बाया किया है क्या बच्चों की खेलने की जगा है पतम हो चुकी है क्या सावी मैदान जहां बच्चे कहते हैं सारे बगीचे जहां बच्चे कहला करते हैं वहाँ पर सारे घरों के आनगे नहीं हो चुके और बच्चों के का पास अब कुछ नहीं बचा इसलिए वे सुभाई उपकर नाम पर जारे थे तो फिर बचा ही क्या है इस दुनिया में कितना वयानक होता अगर ऐसा होता वयानक है लेकिन इससे भी जाएदा यह की है सारी यह की है सारी चीजे हस्वा मासूल बच्चे काम पर जा रहे हैं इसमें अब इन लाइनों में पंगतियों बताया कभी के अलजार कि छोटे छोटे बच्चे काम पर जा रहे हैं इसलिए क्योंकि दुनिया की सारी खेलने की चीजें जैसे गैन किलों ने बगीचे मैदान घर कांगन आदी त्यादी सब खतम हो चुके लोगों ने बगीचों के पास मकान बना चुके आज कल की देखा होगा बच्चों बगीचे अब कम बच्चे हैं तो जगहे ही नहीं बच्ची तो वहाँ के बच्चे कहा जा रहे हैं काम पर जा रहे हैं उसी कवर्णन कभी ने किया है उनके पढ़ने के ये सारी किताब इद्याला इवा मदर से खतम हो चुके हैं जब बच्चों के खेलने कुदने की सारी चीजे उपलब्द हैं और उसके बार भी बच्चे काम पर जा रहे हैं जाने के लिए वे वर्ष हैं इसी कारण कभी हटास होकर निरास हो जाते हैं और कभी कहते हैं कि समाझ में चल्रहें बाल स्रमकी और हमारा द्यान कीचने में पूरी तरह सफल हुए, कभी के अंसार, बच्पन, खेल कूद पढ़ाई एवं बच्चों के विकास का समय होता है, इस वक्त तो उन पर कोई भोजिया जिनमें जारी नहीं होनी चाहिए, आप कभी कह रहे हैं अपर किस पर जोड दिया है कभी ने, बाल स्रम पर, छ बहुत छोटे-छोटे बच्चे काम पर जा रहे हैं, बाल स्रम के लिए जा रहे हैं, कभी की सोच आए थी कि दुनिया में सभी खेलने कुद भी की जगह एवं चीजें खतम हो गई, इसलिए साइट बच्चे काम पर जा रहे हैं, लेकिन जब यह देखते हैं, कि जगह हैं दुनिया में भरी पड़ी हैं, पर चिंता घर कर जाती है, क्योंकि उन्हें यह समझ नहीं आता है, कि सारी चीजों के मवजूद होने के काम पर जा रहे हैं, और छोटे-बच्चे दुनिया की हजार-हजार सड़कों से चलता है, अपने-अपने काम के लिए जाने के लिए इसकी उन्हें में अमारे काम रहे हैं, प्रस्म उठाया है, की बच्चे काम पर जा रहे हैं, काहे पर जोट दिया है इस कमिता में, बच्चे काम पर जा रहे हैं, बार श्रंप के बारे में, अब हैं कठिल शब्दों के आर्ट, जैसे की कोहरा याने दुन, जैसे अभी जो जहां पर मुस्लिम लोगों के बच्चे पढ़ते हैं, उसे हम मदर्साब होते हैं, फिर हास्म मामून याने अथावर, अंतरिक्ष याने आकाश, पंक्ति याने कतार, एकवर एक्या में अचानक, फिर प्रश्नों के अभ्याद, कभी तक ही पहली दो पंक्तियों में तता विचार करने के लिए आपके मन मश्तिते हैं, जो जित को बढ़ता है, या जो कवीता हुँने परियारी बाल स्रांच के बारे में, उसके बारे में कभी प्रस्न है या, उसका उत्तर है कवीता की पहली पंक्तियों फो पंक्तियों को पन्सिते उता-विचार fixture करने measure बच्चों के प्रती चिंता और करुना का वहाओ मड़ता है, फो जिसी उम्र मेड़ी हैं, अपना और परिवार का पेख भरने के लिए, ना चाहिते हुए थिये, संद में, सुबह सुबह उठकर मेज़ूरी करने जावे बात करते हैं, जाना पढ़ना, फिर है कभी का मानना है कि बच्चों के काम पर जाने की बयानत बात को विबरन किस तरह सवाल उठाए जाएं पूझे आ, जाना चाहिए, की काम पर क्यों जा रहा है, जाके रही हैं प्रस्मा, और कभी की प्रिस्टी में उसे प्रस्म परहों है, क्यों पूछा जाना उचे प्माजा, फिर आंसर द करने के लिए बात को प्रस्न रूप मेरी उच्छा जाना उचित होगा लोगों को बैठ कर ही विमर्ष करके समस्यता उचित समधा करना होगा पिर ऐस्बिधा और मनोरंटीन के का वुप करनों से बच्चेस भी हुआ से जाना उनके बहुता और आज़िए यह उनके पास मनों रेटमन के साधन नहीं है जैसे टीवी हुआ, रेडियो हुआ, फीडियो देखना ये सब्सक्राइब के साधन नहीं है फिर बच्चों को ना चाहते हुए भी माता पिता का हाथ बढ़ाना पड़ रहा है जाँ जीविता के लिए इतनी मेनद करने परवली है और सुख सुबिधाव की सब्सक्राइब करना असंबलता लगता है फिर दिन प्रती दिन के जीवन में हर बच्चों को काफ कर जाते देख रहा है कुछ हैटपटा नहीं लगता क्या इस उजासी कारण हो शक्ते है इस उजासी किसा कारण सकते जैसे लोग आज मुत रहे हैं और उन्हें सिर्फ अपने काम के मतलब है डूसरों की कस्तों से को हुई नहीं उनको समझना ना प्रयाब करना कई लोगों में तो जावरुपता की भी कमी, उन्हें यह भी नहीं पता पढ़ाई हर बच्चे का मॉले करिकार है, वे सिर्फ ईश्वर और बच्चों के भाव के कोड़ी दोर देते हैं. पिर है बच्चों का काम पर जाना धर्ती के एक बड़े हाते की तमान क्यों है, बच्चे इस देश का भविस्त हैं, यदी पढ़ बच्चे पढ़ी नहीं पाके, तो हमारे देश की आने लगी पिलिए की पिछली हो जाती है, देश का भविस्त हैं अमितार पुन होगा, उनके बच्च्पन से वंचित रखना, बाल अफराद दिये और हमारे की कारिफ है, इसलिए बच्चों का काम पर जाना धर्ती की बढ़े हाते की तमान है, अब है, आपके विचार से बच्चों को काम पर क्यों नहीं देजा राख चाहिए, उन्हें प्ला करने के मौकी मिलने जाह है, बता हैं, तो हम इज़त में विचार जिद्द से की, आपने विचार दिए से बच्चों को काम पर जिलना जाना चाहिए, कारण बच्चों की उमर कच्ची होती है, उनके मन भाववत है, भच्च Edition